हेलो दोस्तों, गजब की बात यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुनेहरे कच्छुए की आमतोर पर कच्छुए को एक शांत जीव माना जाता है लेकिन कच्छुए का शिकार और उसकी तसकरी बड़े पैमाने पर होती है जिसे रोकने के लिए दुनिया भर के देश हर मुम्किन कोशिश कर रहे हैं वैसे तो कच्छुए कई तरह और अलग-अलग रंग के होते हैं लेकिन क्या आपने कभी गोल्डन यानी सुनहरे रंग का कच्छुआ देखा है आपको जानकर हैरानी होगी कि नेपाल में एक ऐसा ही कच्छुआ मिला है जिसका सेल यानी उपरी खाल सोने के रंग जैसा है जो देखने में बहुत शांदार लगता है वही लोग इसे अवास्था की नजर से देख रहे हैं और बड़ी संख्या में इस कच्छुए को देखने पहुँच रहे हैं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यह अनोखा कच्छुआ नेपाल के धनुशा जिले के धनुश धाम नगर निगम के इलाके में मिला है इस सुनेहरे कच्छुए की पहचान मिथिला वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट ने इंडियन फ्लैप कच्छुए के रूप में की है वही इस कच्छुए के रंग का कारण जैनेटिक म्यूटेसन बताया जा रहा है जिसके कारण इसका रंग सुनेहरा हो गया वन्यजीव विशेशग्य कमल देव कोटा ने कहा कि नेपाल में धार्मिक और सांस्कृतिक द्रिष्टी से कच्छुए को हमेशा महत्वपूर्ण माना गया है उन्होंने कहा कि कई लोगों का मानना है कि भगवान विश्णु ने ब्रमान को विनाश से बचाने के लिए एक कच्छुए का रूप अवतार लिया था कच्छुए के रूप में भगवान विश्णु का अवतार भारतिय पौरानिक कथाओं में कूरम के रूप में माना जाता है पूरे भारत में और यहां तक की नेपाल में भी मंदिरों में कच्छुए की पूजा की जाती है दोस्तों पूरा विडियो देखने के लिए धन्यवाद इसी तरह के और भी रोमानचक विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही नोटिफिकेशन ओन करना न भूले दोस्तों वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर दे अगले वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगे तब तक के लिए गुडबाई